कि ए गाईज वन सेकंड वेलकम यूट रोट्स अकैडमी और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इसकस करने जा रहे हैं कौशन नमबर टू तो चलिए शुरू करते हैं यह आपके स्क्रीन के कौशन नमबर टू देखे क्या कहरा है कौशन नमबर टू का भी हम फिर्स् इन्फाइन नमबर ओप स्व học सेनों कि बात कर रहा है ए amendment कि यू करने क्या करना होगा सुलूशन करते हैं इसका सुernिक हमें पता होना बहुत ज़रूरी एसके लिए यहनए इन्फाइन नमबर सुलूशन के लिए सब्सक्रीर क्राइए उन यह वहता है तो ये चीज़े हमें पहले पता करना पड़ेगा, find out यानि a1 upon a2 निकालना पड़ेगा, तो आइए निकालते हैं यहां से, right, तो देखिए, इसको हम compare कर लेंगे किससे, a1 x plus b1 y and plus c1 equal to 0 से, इसको भी compare करना होगा हमें a2 x plus b2 y and plus c2 equal to 0 से, तो आइए यहां से पहले निकालते हैं इन दोनों की ratio, a1 upon a2, तो a1 upon a2 देखिए, first equation में है a1 यानि यहां जो x की coefficient है a1, तो यहां क्या है x की coefficient 2, upon second equation में देखिए, x की coefficient क्या है, तो यहां a2 है, तो यहां x की coefficient क्या है a minus b, तो यहां ले लिए a minus b, यहां निकाल लिए है, दूसरा b1 upon b2, तो b1 upon b2 equal to क्या हो जाएगा, यहां देखिए, b1 होता है y की coefficient, तो यहां 3 है, हमने 3 ले लिया, and यहां इस वाले में y की coefficient क्या है, a plus b, तो a plus b ले लिया, right, and अब क्या निकालेंगे, c1 upon c2, क्योंकि हमें यह condition apply कर ले परेंगे, c1 upon c2, तो c1 upon c2 निकालेंगे, तो देखिए, c1 क्या ओधा था constant term, right, तो यह जो constant term है, equal to 7, तो हम 7 भी रख सकते हैं, या फिर, इसको हम RHS में shift करके भी रख सकते थे, दूनों तरीके से रख सकते हैं, कोई भी गलत नहीं है, और दूनों valid है, तो यह 7 and upon, बस condition हीं होना चाहिए, एगर यह equal के बाद है, तो यहां भी equal के बाद ही यह होना चाहिए, ठीक है, तो यहां क्या है, 3, a plus, b, and minus 2, गीया गया, अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, question में ही कह रहा है कि A और B की जगह हम क्या रख दें, यानि A और B की जगह क्या रख दें, एक iqon수란 infinite solution के लिए होना क्या चाहिए कि यह इंग्स होना चाहिए कि यह 13 रसे नधी के को आप में माई आजाएंगे According to question According to question क्या कह रहा है कि infinite solution होना चाहिए है ना overlooked medicines nine सब्सक्राइबिध सब्सक्राइब सब्सक्क्राइब यहां पे तीनों पो तो अब देखिए एवन उपन एटू क्या निकाल चुके हम तू अपन ए माइनस ऑपी एक्वल है तो तो इक्वल B1 उपन B2 3 उपन 3 उपन A प्लस B तो यह ले लिया and equal to C1 उपन C2 यह C1 उपन C2 है ना तो देखिए C1 उपन C2 क्या है 7 and upon 3 A A plus B minus 2 यह अब क्या करेंगे यहां से हम इसको simplify करेंगे तो देखो simplify करने के लिए हम ऐसा करते हैं पहले इसको और इसको ले लेते हैं यानि कि यह वाली quantity और यह ले लेते हैं फिर यह और यह ले लेंगे दो equation बन जाएगा फिर दो unknown दो unknown equation हम दोनों को simplify कर लेंगे फिर तो आईए यहां पर कर लेते हैं now 2 upon A minus B equal to 3 upon A plus B तो बस अब यहां से क्या करते हैं cross multiply कर दीजिए तो देखिए 3 का multiply इसमें होगा है ना A minus B में and equal to 2 का multiply किसमें होगा A plus B में जैसे multiply करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 3 A minus 3 B equal to इसमें multiply करेंगे तो 2 A plus क्या हो जाएगा यह 2 B equation बना लेते हैं यानि A B को इदर की तरफ के shift कर लेते हैं तो यह क्या हो जाएगा 3 A minus 3 B and यह इसकी तरफ लेके आ जाते हैं तो minus 2 A and minus 2 B तो final क्या मिल जाएगा equal to इदर क्या हो जाएगा 0 और यहां से क्या मिल जाएगा हमें 3 A में से 2 A जाएगा देखिए यह 3 A है और यह 2 A है तो क्या मिल जाएगा हमें A and minus 3 B minus 2 B तो क्या मिल गया minus 5 B equal to 0 अब क्या करते हैं इसको equation 1 कह देते हैं अब आते हैं हम इन दोनों को लेते हैं यानि के 3 upon A plus B and 7 upon E square E square quantity को लेके फिर simplify करते हैं तो देखते हमें क्या मिल जाता है चले इस वाले देखिए अब इन दोनों quantity को हम equate कर देते हैं तो यहां पर क्या है यह 3 upon A plus B यह हमने ले लिया equal to 7 upon 3 A plus B minus 2 इन तीनों में से ना आप केसी 2 को equate कर सकते हैं इसको और इसको और इसको कर सकते हैं या फिर हम 2 upon A minus B और 7 upon इसको भी कर सकते हैं यानि बस आपको दो equation किसे भी दो-दो को लेकर के ना आपको दो equation बना लेने हैं क्योंकि दो unknown है अब cross multiply कर दीजिए तो 7 से multiply होगा किस में A plus B में और 3 से multiply क्या हो जाएगा इस वाले में 3 A plus B minus 2 में तो final क्या मिल जाएगा 7 से में multiply करेंगे तो यह मिल जाएगा हमें 7 A and plus 7 का B में multiply करेंगे तो यह मिल जाएगा 9 A तो minus का 2 A मिल जाएगा यह हमें minus 2 A and उसके बाद 7 B and minus 3 B तो यह मिल जाएगा हमें plus का 4 B क्योंकि 7 में से 3 जाएगा 4 साइन बड़े का लगाएंगे plus है तो plus equal to क्या गए यहाँ पर minus 6 अब ऐसा करते ना minus 2 common कर लेते क्योंकि इसमें भी है जाएगा 2 B and equal to यह minus 6 है तो minus 6 ही रखते है इसको अभी अब minus 2 इधर multiply में इधर जाएगा divide में तो क्या मिल जाएगा हमें A minus 2 B equal to minus 6 divided by minus 2 minus से minus cancel and 2 से 2 3 जा 6 तो क्या मिल गया हमें A minus 2 B equal to 3 अब इसको हम कह देते हैं equation second देखिए अब यहां से हमें मिल गया equation first and equation second अब इन दूनों equation को एक जगर लिखकर करके हम क्या करेंगे simplify कर देंगे तो आइए simplify करते हैं इन दूनों equation को हम next page पे solve करते हैं तो देखिए यह दो equation था है इसको हमने mention कर लिया अब इसको हमें simplify करना अब देखिए यहां पे हम कोई भी method apply कर सकते हैं क्योंकि question में कोई भी specific method mention नहीं किया कि आपको इस method से solve करना तो हमें जो convenience लगेगा method वही apply कर देते हैं तो यहां पर देखिए यह इसकी coefficient equal है elimination method apply कर देते हैं तो क्या कर देंगे subtract कर देंगे subtract इसको करेंगे 2 को from 1 हमेशा नीचे वाले को minus करेंगे 1 से ठीक है वैसे करने के लिए हम किसी में से किसी को भी कर सकते हैं लेकिन हम नीचे वाला इसलिए minus करते हैं ताकि नीचे वाले की sign हम बदल के और उसको easily handle कर सके तो दे 3 है तो 3 आप किसी भी मेधर से solve कर लें कोई issue नहीं है तो माइनस प्लेस माइनस 5B में से 2 भी जाएगा तो क्या रहागा माइनस का 3B एक्वेशन में पूट कर दीजिए तो इक्वेशन वन क्या है a-5B equal to क्या है 0 तो a की value हमें नहीं पता तो यह रहेगा minus 5 into b b की जगा 1 रखेंगे equal to 0 तो a equal to कितना मिल जाएगा यहाँ से 5 वन जब 5 0 की तरफ आ जाएगा तो 0 प्लेस 5 हो जाएगा यानि a की value कितना आ गया 5 दस a और b के question में कह रहा था ना कि a और b के किस value के लिए तो यह की value 5 रख देंगे और b की value 1 रख देंगे तो इस equation के यह जो pair of equations है दो इसका infinite number of solution होगा आप verify भी कर सकते हैं इसको चलिए अब question number 2 का हम second parts देखते हैं तो यह रहा आपके screen पे देखे इसमें क्या अगर आप for which value of k will the following pair of linear equations have no solution इस पर कहरा है no solution होना चाहिए right no solution के लिए condition क्या होता है आप एक वर याद करो तो वह होता है a1 upon a2 equal to b1 upon b2 but not equal to c1 upon c2 यह condition होता है it means कि हमें इस वाले question में यही condition apply करनी है तो आईए इसके लिए तो हम सबसे पहले इसकी ratio निकाल लेते हैं है na coefficient की ratio a1 upon a2 इसको अगेन हमें compare करना होगा किससे a1 x plus b1 y and plus c1 equal to 0 and दूसरा a2 x and plus b2 y plus c2 equal to 0 से तो देखिए a1 upon a2 यानि x की coefficient होता है a1 तो यहां क्या है 3 तो 3 and upon यहां x की coefficient क्या है 2k minus 1 राइट उसके बाद हम calculate करेंगे b1 upon b2 तो b1 b2 y की coefficient होता है यहां 1 है तो 1 and upon यहां y की coefficient क्या है k-1 तो यह हमने mention कर लिया k-1 थर्ड वन calculate करेंगे c1 upon c2 तो c1 upon c2 देखिए क्या है c1 होता है constant term या इसको हम दूनों तरीके से लिख सकते यानि rhs में जब 0 हो तो यहां जो होगा यह c1 इसको भी लिख सकती या फिर बीना 0 बनाए rhs में लिख सकते हैं ना यहां देखो rhs में 0 नहीं है फिर भी हम इसको वन है तो वन ही लिख देंगे बीना lhs में shift किये हुए तो यह one है तो वन और उसके बाद यहां क्या है यह 2 k plus 1 बस यह हमेशा ध्यान रखना कि अगर यहां पे हम इसका यह वला जो टर्म और यहां तो यह भी आरचस में होना चाहिए यह लहां चाहिए यहां तो दूनों अरेचस में होना चाहिए और यहां जाएंगे और according to question, queshan में क्या कह रहा है no solution होना चाहिए no solution it means कि यह condition apply होगा तो no solution के लिए यहां फी क्या apply करेंगे 11 of on a 2 and equal to b1 upon b2 but not equal to करेंगे c1 upon c2 क्योंकी question तो indirectly यही कहना चाहिए कि यह condition होना चाहिए तो हमने यह condition लगा दिया बस अब इसमें value put कर देते हैं तो a1 upon a2 देखें क्या है यह है 3 upon 2k-1 equal to है तो equal to b1 upon b2 1 upon k-1 and तीसरा है third one not equal to c1 upon c2 तो यह हो गया 1 upon 2k plus 1 तो अब ऐसा करते हैं न फास्ट एंड यह second वाले quantity को लेके हम x के value find out कर लेते हैं तो यह देखें 3 upon क्या है 2k-1 यहां से वैसा भी mention कर सकते हैं now now 3 upon 2k-1 equal to 1 upon k-1 cross multiply कर दीजिए तो 3 से multiply हो रहागा k-1 में and equal to 1 से multiply हो रहागा इसमें 2k-1 है तो यही रह जाएगा 3 से multiply करेंगे तो क्या रहागा 3k-3 and equal to 2k minus 1 अब k को एक तरफ कर लिजे नंबर को एक तरफ तो यह क्या मिल जाएगा 3k-2k and equal to minus 1 and plus 3 तो 3k में से 2 के जाएगा तो यहां क्या जाएगा k equal to minus plus minus यानि that is 2 तो k equal to क्या मिल गए हमें 2 तो k की value जब हम 2 रख देंगे यहां पे तो इसके लिए क्या होगा इसका कोई भी solution नहीं होगा और इस वाले को लेना जरूरी नहीं है ठीक है ना वैसे हम ले भी सकते हैं पर जब एक से हमें मिल गया हमें दूसरे को लेना जरूरी नहीं है